नमस्कार मित्रों, Teachers Academy से मैं हूं ambrishsir शुक्ल। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि यूपी टेट के संस्कृत पाठ्यक्रमानुसार स्वर संधि के अंतर्गत दीर्घ स्वर संधि का अकस्वर्ण दीर्घ सूत्र को सॉल्व करके उदाहरणों को बताया था। आज गुण स्वर संधि के विषय में चर्चा होगी। और गुण कहने का तात्पर्य क्या होता है? गुण कहने का तात्पर्य है अ, ए और ओ से होता है। और इसका सूत्र है आद गुण आ आदि रहने पर गुण संज्ञक वर्ण हो जाता है। तो गुण संज्ञक वर्ण क्या होता है? आ, ए, ओ। अर्थात ह्रस्व अथवा दीर्घ के बाद यदि ई, उ, री, री में से कोई वर्ण आए तो, तो अ धन ई बराबर ए, आ धन उ बराबर ओ और आ धन री बराबर अर, र के नीचे हलंत रहेगा अर, और आ धन ला बराबर अल। तो जो एल री है आधन री बराबर अल हो जाता है। तो ए ओ अर अल से क्या क्या बन जाएगा? आधन ई बराबर ए, आधन उ बराबर ओ, आधन री बराबर अर, आधन री बराबर अल हो जाता है। तो ये आपका आद गुण कहता है। अब हम सीधे चलते हैं उदाहरण पर। क्या उदाहरण है? तो आ धन ई बराबर ए, ये संयुक्त स्वर अगर आपने हमसे पढ़ा होगा तो वो संबंधित वीडियो है, अभी भी यूट्यूब पर है, उसको आप चाहें देख सकते हैं। तो उसी वीडियो में ये कहा गया कि आ धन ई बराबर ए होता है। चलिए हम देखते हैं आज। सबसे पहला शब्द है आपका नेति। तो मैं आपको बता दूं कि अगर किसी भी शब्द में आपको बीचों बीच या दो वर्ण है तो पहला वर्ण ए ओ आर एल में से कोई वर्ण, कोई भी वर्ण उसमें से अगर हो जाए तो आप तुरंत ये गेस लगा सकते हैं कि इसमें गुणस्वर संधि है, क्योंकि गुणस्वर संधि में ही ए ओ आर एल ये मात्राएं आती हैं। अब जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है सीधा सीधा नेति, तो नेति लिखा हुआ है तो तुरंत आपको ये समझ जाना है कि अगर यहाँ पर ए की मात्रा लगी है तो क्यों लगी है। तो क्यों लगी है? क्योंकि आ धन ई जब मिला हुआ है तब क्या बना है? ए बना हुआ है, इसलिए ना पर ए की मात्रा लगी हुई है। अब तुरंत इसको समझ लेना है कि जो ए की मात्रा है अगर उसको हटाएंगे तो क्या कंडीशन बनेगी? आ धन ई की स्थिति बनेगी। तो वही हमने कर दिया, ए की मात्रा हटाया और अ की मात्रा लगाया और इधर ई की मात्रा, तो ना धन ई बराबर नेति।
दूसरा उदाहरण है नरधनिषा बराबर नरेशा, यहाँ भी एक ही मात्रा लगी है रा पर, एक ही मात्रा लगी, इसलिए क्या लगता है कि अधन ई बराबर ए होगा। लोकेश, तो यहाँ भी एक ही मात्रा है का पर, तो लोकधन ईशा बराबर लोकेशः। केह, केह का कैसे बनेगा? तो का धन इह बराबर केह बनेगा। राकेश का राकाधनीश, महेश का महाधनीश, उपेंद्र का उपधनिंद्र। यथाधनिक्षम बराबर यथेक्षम, मम धन इह ममेह, यथाधनिदम यथेदम, अन्नधन ईहा अन्नेहा, विद्याधन ईहा विद्येहा, धराधनीश्वर धरेश्वर, गुड़ाकाधनीशा बराबर गुड़ाकेशा। ये बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है। गुड़ाकाधन ईशः गुड़ाकेशः, ये हमको लगता है तीन चार बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। सूर्यधन उदय बराबर सूर्योदय, कहीं ओ की मात्रा दिखे तब भी आप समझ जाइए। सर्वधन उत्तम बराबर सर्वोत्तम। आगे लेते हैं, सर्वधन उदय बराबर सर्वोदय, सर्वधन उपमम बराबर सर्वोपमम। यहाँ देखिए हर जगह ओ की मात्रा लगी हुई है। नवधन ऊढ़ा बराबर नवूढ़ा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। नवोढ़ा, तो नव धन ऊढ़ा बराबर नवोढ़ा, जो नई उम्र की कन्याएँ होती हैं, स्त्रियाँ होती हैं, उनको नवोढ़ा कहा जाता है। जद जल धन उर्मी ही बराबर जलोर्मी ही, ओ जा रहा है। गंगा धन उदकम, तो कहीं भी अगर आ ए ओ अर्थात ए ओ अर अल दिखे तब तुरंत समझ जाइए गुण संधि है। यहाँ देखिए ओ की मात्रा लगी, इसका मतलब ये है कि पहले आ रहा होगा बाद में उ रहा होगा, अर्थात हमने क्या कर दिया, गंगा धन उदकम, पहले आ बाद में उ। हित धन उपदेशा बराबर हितोपदेश, महाधन उदय बराबर महोदय, पाद धन ऊना पदोनः, तव धन ऊति तवोति, महाधन ऊशरः महोशरः, परीक्षाधन उत्सव परीक्षो परीक्षोत्सव, परम धन उत्तम परोत्तम। तो ये जो है महत्वपूर्ण। इसी से अर भी बनता है, जैसे ब्रह्मर्षि में अर आया हुआ है ब्रह्माधन ऋषि, देवर्षि में देवधन ऋषि, महर्षि में महाधन ऋषि, ग्रीष्म ऋतु में ग्रीष्म धन ऋतु, वर्षा ऋतु में वर्षाधन ऋतु, तव धन ऋति बराबर तवर्ध्री, ये काफी महत्वपूर्ण है। भरत धन ऋषभ भरत ऋषभ, सदा धन ऋण सदर्ण, मा मम धन रिद्धि ममर्धि, तथा धन ऋकार तथाकार, अधम धन ऋण अधर्मण।
तव धन ऋकार, अब यहाँ री का अल हो जाता है, तव धन ऋकार तवल्लकार, मम धन लकार ममल्लकार, तव धन ऋकार तसल्लकार, तव धन लृदंतः तव तवलदंतः, मम धन ऋवर्ण ममल्लर्ण, कदाधन ऋकार कदल्लकारः। तो ये तो महत्वपूर्ण था। अब कुछ हम आपको प्रश्न दे रहे हैं कि ये प्रश्न आप अपने से सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। सबसे पहला है तवेदम। तवेदम का क्या होगा विच्छेद? महोदय, गुणोत्तमः, पुरुषोत्तमः, चंद्रोदयः, भाग्योदयः, महेशः, राजर्षि, देवर्षि, दिनेशः, तवोन्नतिः, महोत्सवः, भुवनेशः। फिर उसके बाद गंगाधन उदकमः, सूर्यधन इंद्रः, मम धन इच्छा, पुत्रधन उत्पत्ति, गजधन इंद्रः, धर्मधन इंद्रः, शिवधन इंद्रः, त्वया धन इदम, मया धन उत्कमम, महाधन ऋषि। ये आदि महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। कुछ ऊपर वालों का संधि विच्छेद करना है, नीचे वाले का संधि करना है और कमेंट बॉक्स में आके मुझे बताना है कि आज का वीडियो कैसे लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और करवाएं। शुभ रात्रि।